नमस्कार मैं अमरेंद्र तिवारी ओल टाइम पबलिक इंडिया पे आज सभी का स्वागत करता हूँ वहाँ पर धर्मरक्षनी सभा के महामंत्री कार्टिकना ठाकूर के साथ उनका विवाद हो गया दोनों तरफ से आरोप पर प्रत्यारोप लगाये जा रहे हैं फिलहाल प्रशासन जाच कर रही है ये पूरा मामला जो है नगर थाने में दर्श कराया गया उनके अंगरक्षक के दौरा शिकायत की गई है लिखित शिकायत में ये कहा गया है कि 12 सारे 12 के करीब पूजा कराने के दर्मियान जो है धर्मरक्षनी सभा के जो महामंत्री है उनके और उनके समर्थकों ने निशिकांत दूबे जी के गले से 1.20 लाग की चैन को छीन लिया उनके साथ शोगनी बेवहार किया अमर्द्यादित भासाओं का भी इस्तमाल किया वही धर्मरक्षनी सभा के जो महमंत्री हैं उनके तरफ से ऐसा कहा जा रहा है कि वो गलत राज्थे से परवेश करने की कोशिश कर रहे थे पलपल की अपरेट आपको देते रहेंगे बरते अंगली खबर के और गोड़ा के हट्या के पास जो है महाशिवरात्री की रात आलू और प्यास के गोदाम में भीशन आग लग गई दमकल की गारियां जो है मौके पर पहुँचकर आग को काबू पाने में जो है उन्हें सफलता प्रात की आग को फिलहाल काबू कर दिया गया हाला की आग कैसे लगी ये जो है अभी तक बात सामने नहीं आ रही है गोदाम के मालिक का करना है कि आग जो है बिजनस के प्रतिदोंदता में लगी है फिलहाल जाग जारी है जो भी जाँच रिपोट आएगी वो आप तक हम शेर्ट करेंगे बरते हैं अगली खबर की और खबर आ रही है पिरपैति के बारा हाट में शमाशिवरात्री के आउसर पे जो बारात निकाली गई आप देख सकते हैं किस तरीके से भव्य बारात यहाँ पर निकाली गई है लोग जश्न में डूबे हुए हैं भोले नात की पूजा करते हैं कि भगवान भोले नात बहुत भोले हैं कोई अनायश भी पूजा करता है तो उनको बहुत ही ज्यादा फल अपने भवतों को भगवान भोले नात देते रहते हैं तो यह आप देख सकते हैं बेग्राउंड में कितनी भव्य कलश भव्य जो है बारात यहां पर निकाली गई है सक्रियता इस वक्त राजनितिक दनों में भी अलग-अलग पाटियों की सक्रियता दिख रही है इसी क्रम में सयद सानवाज हुसेन जो है पहुंचे हैं भागलपुर दौरे पर और आज से उनका दौरा जो है वो स्टार्ट होगी आप देख सकते हैं किस तरीके से उनके समर प्रतकों में खुशी है और खास करके राजनितिक रूप से इस छेतर में उनका जो प्रभाव है वो देखने को मिल रहा है तो ये आने वाले दिनों में भी होगा देखने वाली बात होगी किस तरीके से इसका प्रभाव पड़ता है बरते अगली खबर की ओर हरदेवचक ग पर ये तस्वीरे आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरे विधी विधान के साथ यह मंदिर जो है काफी पुराना मंदिर है और तिवारी बासा गाव में ये मंदिर बना हुआ है तिवारी बासा गाव से पश्चिम की साइड बहुती भव्य तरीके से यहाँ पर पूरे चीजों को भेज सकते हैं वो जरूर हम अपने चैनल पे दिखाने का प्रयास करेंगे All Time Public India Always Supports the Public Concern और Public से ही हम हैं इसलिए हम Public की हर चीजों को प्रमुक्ता एक साथ दिखाने का काम करते हैं वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट इसको शेर कर दीजिए अपने दोस्तों में ताकि पलपल की खबरों को जो है आप तक हम पहुँचाने में सफलता प्राप्त करते रहें अगरे दिन किसी और वीडियो के साथ आपके समग चुपास्तित होंगे तब तक के लिए नमस्कार जै हिंद जै भारत